दोस्तों कहते हैं कि हर पुलिस वाला अच्छा नहीं होता है लेकिन यह भी कहा जाता है कि हर पुलिस वाला बुरा भी नहीं होता है पुलिस वालों से सामना पड़ता है एक लड़की का जब जब उनका उनसे सामना पड़ता है तब लोगों को पता चलता है कि वाकई पुलिस वाले बहुत खराब होते हैं लेकिन कुछ लोगों को ऐसा experience भी होता है कुछ लोगों का अनुभाव ऐसा भी होता है कि वह पुलिस वालों के तारीफे करने से पीछे भी नहीं हटते हैं वह बताते हैं कि कभी कभी पुलिस वाले भी काफी अच्छा बेवार और काफी अच्छ था और उस ब्यक्ति का कोई भी सुराग नहीं मिल पा रहा था पुलिस वालों ने देखते ही देखते इस फाइल को बंद कर दिया लेकिन एक IPS जो आफिसर होता है वो IPS आफिसर ने उस फाइल को देखा तो देखा गया कि एक ब्यक्ति पिछले कई साल से एक कबर के अंदर दफ को इस बात की गूंज आज चारों तरफ फैली हुई है और उस IPS आफिसर की सब लोग वह वही और तारीफे कर रहे हैं उसको सैलूट करने पर मजबूर हो रहे हैं यह ना ऐसा ना जाने उस IPS आफिसर के नाम कितने खिस से कितने कहानी जुड़ते चले जा रहे हैं जिन में से एक कहानी जो मैं आपको आज सुनाने जा रही हैं उसको सुनने के बाद सायद आपके अंदर भी सिहरन सा पैदा हो जाएगा उत्तर प्रदेश का जो जिला होता है गाजियावाद और इसी गाजियावाद जिले का एक ठाना लगता है जो इस ठाने में ठाने से सटी एक आवाज देता है और जैसे ही उस लड़की को आवाज देने की कोशिस कर रहा था और अपनी चाल को वह लड़की बहुत तेज करने लगती है और वह लंबी लंबी सांसे लेती है अपने पारलर में घुसके यानि कि वह लड़की महां से दोड़के अपने पारलर में चली ज कलता है और अगला दिन भी एक बार फिर से वह पुलिस वाला बोलता है कि मेरी बात सुन लो लेकिन वह लड़की डर के मारे फिर से भाग जाती है फिर भी बात करने को तयार नहीं होती है तीसरा दिन आता है और फिर यह पुलिस वाला उस लड़की का रास्ता रोकता है और उ उस लड़की के पास जाने के बाद उस लड़की ने थोड़ा सी बात इसकी सुनती है और आखिर कर उसको थोड़ा सा विश्वास जगा ये जगा देता है और उसको विश्वास होने लगता है कि सायद या पुलिस वाला मेरी कुछ मदद कर सकेगा यही वज़ा थी कि वह लड एकाम करते हैं, उसके साथ हुआ गलत संबंद बनाते हैं. गलत काम करते हैं और लंबे समय मा के पास सोय रहते हैं. उसके साथ हुआ संबंद बनाते हैं और लंबे समय से पडोस में रहने वाले एक ब्यक्ति हैं उसका नाम होता है अरूण उर्फ अलीफ उनको लेकर आती है तब उसके बाद एक ऐसा राज दुनिया के सामने खुल के सामने आता है जो की राज को सुनने के बाद लोग भौचक ये आदमी हो जाता है इस ब्यक्ति को जो है तलास करने के लिए इसके घर वालों ने तमाम कोशिस की पुलिस को फोन किया गया आसवास के लोगों के साथ मिलकर आसवास के इलाकों में डूनना सुरू कर दिया है लेकिन दरसल यह ब्यक्ति इसी गाजियावाद का नंद ग्र बिवार का और अपना गुजारा करता था लेकिन 28 सितंबर 2018 को अचानक से यह ब्यक्ति गायव हो जाता है और कोई ख़वर इसको इसकी नहीं मिलती है तब इसका जो छोटा भाई था इसको इसकी नजदीकी के पुलिस स्टेशन जाता है और वहाँ पर बताता है कि मेरा अचानक से गायव हो गया है गुमसुदगी का जो है रिपोर्ट लिखवाने के लिए जाता है कोशिस करता है तब यह वहाँ पर दोड़ते हुए उसकी पत्नी बविता आ जाती है और कहती है मेरा पती मेरे पती को गायव किया गया है वह गायव नहीं हुआ है और गायव कर कराने के लिए पुलिस इस्टेशन आया हुआ था उसी के ऊपर उसकी पत्मी आरोप लगाती है बस यहां इतना सा कहना था कि 5 अक्टूबर 2018 को मुगदमा तो दर्ज हो जाता है लेकिन देवर और भावी एक दुसरे पर आरोप लगाने लगते हैं देवर कहता है मेरी भावी ने मेरे भावी को लापता किया है और भावी कहती है कि मेरे पती को लापता किया है क्योंकि मेरे देवर जमीन जायजाद हरपनया चाहता है और इसलिए इसने मेरे पती को गायब करवा देता है इसको गिरफतार कर लो और इसे सच उगलवाने की कोशिस करो जब यह बात पुलिस वाले बिल्कुल हैरान और परेसान हो जाते हैं आखिर कर पुलिस वाले दोनों को पकड़ लेते हैं और गिरफतार करके इनको हवालात में बंद कर दिया जाता है अब इनसे पुष्टाश करने की कोशिश करते हैं लेकिन यहाँ पर कुछ सफलता पुलिस वालों को हा लगने लगा था कि ये जो केस है बिल्कुल पुलिस वाले इसको गंभीरता से नहीं ले रहे थे और गंभीरतार से ना लेने की वज़ा से और पुलिस वाले को कोई सबूत ना मिलने की वज़ा से इस फाइल को वहीं पे रिपोर्ट लगा के बंद कर दिया जाता है हमेशा के लिए दफन कर दिया जाता है इसके बाद फाइल दर फाइल उपर चढ़ती रहती है और जो नीचे की फाइल है वह धूल फाकने लगती है और मामला और यह मुद्दा कहीं न कहीं ठंडा बस्ते में चला जाता है लेकिन चार अपरेल 2022 को एक वक्त ऐसा भी आता है यहां पर IPS अफिसर की तैनाती होती है और वह पूरे जिले का ब्रहमर करते हैं पूरे जिले में बारीकी से जिलो की को समझने की कोशिस करते हैं जाज परताल करने की कोशिस करते हैं तभी वह अपने टीम को बुलाते हैं और कहते हैं कि मुझे ऐसे केस की तलास है जिसमें की जो फाइन जिसका नाम चंद्रवीर सिंग उर्फपपू होता है और उसको गायव हुए लगवक चार साल और एक महीने हो चुकी है तभी मुनी राज जो इंस्पेक्टर थे ओ कहते हैं लगातार फाइल की जाच कराते हैं और इस केस को फिर से दुबारा खोल कर और उसकी जाच अच्छे से कराई जाए और तभी वह क्राइम ब्रांच की अफिसर होते हैं उनको तैनात किया जाता है उनसे कहा जाता है कि मुझे इस मामले की जाच परताल चाहिए जितनी जल्दी हो सकी उतनी जल्दी घटना करम का खुला सा चाहिए तब यह जो क्राइम ब्रांच की अफिसर होते या उसके रिष्ठेदार, उसके घरवाले, उसकी पतनी सबसे पूष्टाज करने लगते हैं पूष्टाज करते करते हैं एक छोटा सा इनको जो है लोगों को एक सुराग मिलता है कि जो चंद्रबाबू और पपू होता है इनका उम्र लगवक 40 साल होता है और उनकी जो पत्नी थी जिसे उनकी साधी हुई थी उनकी पत्नी की थोड़ा एज कम थी इसको एक बेटी पैदा हो जाती है और बेटी पैदा होने के बाद यह परिवार खुसहाल तरीके से रहने लगता है लेकिन जमीन के टुकडे बेच कर यह जो पपू था यह सराब पीन था तो बगल का एक देवार आकर मलहम पट्टी लगाता था और इनके बीच में प्यार जो है बनना उत्पन हो जाता है उसने जो क्राइम ब्रांच के जो पूलिस अफिसर होते हैं जो उसकी बेटी होती है जो उस वक्त 11 साल की थी और आज चार साल के बाद वह लड़की देखती है तब लड़की कहती है कि मैं अपने चाचा को मैं रोज देखती हूं और चाचा का नाम आता है जो पडोसी होते हैं अरूर उर्फ अनिल और मा का नाम आता है जो दोनों को गिरफ्तार किया जाता है तब ये दोनों चौकाने वाले बात सामने आता है सबीता रोज बताती है कि रोज मेरा पती सराप पीके आता है और मुझे परिसान करता है मेरे साथ मार पिट करने की कोशिस करता है और रोज रात को मेरे साथ मार पिट करता है मार पिट करके चला जाता है और मेरा दुख बाटने की ये जो मेरा पडोसी है ये दुख बाटने के लिए दुख मैं ये बाटने के लिए मेरा आता है और मेरे घाओं पे मलहम लगाता है और जब ये मलहम लगाते लगाते हम दोनों के विच कब प्यार हो जाता है मुझे पता ही नहीं चलता है और जब य रहने वाला जो अरूड था वा उसने साधी ही नहीं की थी उसके माता पिता दोनों साथ रहते थे माता पिता कभी इसको छोड़ के दूसरे घर चले जाते थे कभी इसके पास रहते थे यानि कि एक जगह उसके माता पिता नहीं रहते थे और जब भी इसको टाइम मिलता था त पिता भरतपुर गय हुए थे और उसने तीन बार चार पहले से दिन से अपने घर में कर गड़ा खोदना सुरू कर दिया था कोई पूछेगा तो वह कर देगा कि यह लेट्शिंग का गड़ा बनवा रहा है टैंक बनवा रहा है इसलिए उसने इस गड़े को खोद रहा था ल जब अपनी पतनी को मार पीट करने की कोशिस करता है तो उसे उस दिन इस्तिपाक से यह भी होता है कि जो उसकी बेटी होती है वह आए दिन जगड़ों से परिसान हो जाती है इसलिए वह कई बार अपने परिवार के जो बाकिस अदस्य के पास चली जाती थी और वहीं पे रात भे रात में रुक जाया करती थी अपने रिस्तिदार के पास इस घर से लगवक 500 मीटर की दूरी पर हुआ करता था उनके रिस्तिदारों का घर जैसे बात है और तभी जो ही उस होता है तहीं तो ही तकिया लगा के और गुली चला देती है उसकी पत्नी और वह मौत हो जा जाए नहीं तो कभी क्या होता है कि कभी कभी जब उस घर से लास मिलेगी तो यह चांदी का कड़ा बता देगा कि यह पपू ही है चंदरवीर ही है यही सोचके वह कड़ा निकालने लगते हैं लेकिन कड़ा नहीं निकलती है तमाम कोशिस के बावजूद भी ओलो क्या करते हैं कि लास्ट में उसके हाथ को काटके कहीं दूसरी तरफ फेक देते हैं और फेकने के बाद ओ जो है लास्ट को इस च्छत से लेके उस च्छत यानि की च्छत के उपर से उसके अरूर के घर में लेकर जाया जाता है और वहां जो गड़ा खुदा हुआ था गड़ा में दोनों देवर और भावी जाकर दर्ज कराते हैं और तलासी पुलिस करना सुरू कर देती है कोशिस करने के बाद तमाम कोशिस करने के बाद लेकिन लास्ट नहीं मिलती है इसलिए यह लोग परेसान हो जाते हैं और इधर जो देवर भावी होते हैं यह रात के जो ही अंधे क्रम का जब खुलासा होता है तो ठीक चार साल एक महीने पर इस केस का खुलासा होता है जब राज यह लोगों को सामने खुल कर आता है तो लोग हैरान और परेसान हो जाते हैं कि कोई व्यक्ति आखिर कर ऐसा कैसे कर सकता है उसकी पत्नी को दिक्कत थी जो है परेसानी थी तो जमीन के कुछ टुकड़े लेके अलग रखती और अपनी जिन्दगी की गुजर बसर करती अब तो पतनी सलाकों के पीछे है जो अरूर उसका देवर है वह भी सलाकों के पीछे है पता नहीं कैसे उसके माबाप का अब गुजारा होता होगा अब बुढ़े का जो बुढ़ा बुढ़ी थे उसके माबाप उसका वो सहारा एकलावता सहारा था जो की अब छीन चुका था अब जो सोला वरस की लड़की है वो पता नहीं अब कैसे रहेगी लेकिन जब बेटी को चार साल के बाद जब यह पता चलता है कि उसकी पिता की हत्या करने वाला कोई और नहीं ह उसकी माँ है और उसके पड़ोसी के चाचा है तो जबकि वह लड़की हर महीने ठाने जाती थी और यह पता लगाती थी कि मेरे पिता जी कि कोई ख़बर मिली है कि नहीं मिली है और वह महसूस करती थी तो अपने कभी अकेला महसूस करती थी तो अपने माँ को साथ लेकर ज जागरूप करना बिल्कुल भी नहीं है बलकि आप लोगों को जागरूप करना है कि किसी पर भी भरोसा अब नहीं किया जा सकता जाते जाते आप लोगों से मैं केवल एक ही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा कोई भी आए लई लाओ लाए लाओ